कैसे हैं आप लोग ठीक हैं आज सुभे आप दूर दूर से चल के आए हमारी बात सुनने आए इसके लिए दिल से आपका मैं धन्यवाद करता हूँ वनवासी और आदिवासी में जमीन आस्मान का फरक है आदिवासी का मतलब वो लोग जो इस धर्ती के इस देश के पहले मालिक और पहले निवासी थे आदिवासी का यह मतलब है हम आपको आदिवासी कहते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के पहले मालिक आप लोग थे और अगर हम आपको आदिवासी कहते हैं तो फिर जल जमीन जंगल का फाइदा हिंदुस्तान के पहले मालिकों को मिलना चाहिए जल जमीन जंगल का अधिकार आपका होना चाहिए आदिवासी शब का यह मतलब है अब इन्होंने नया शब निकाला जो पहले अंग्रे इस्तिमाल करते थे वनवासी वनवासी का मतलब आप जंगल में रहते हो वनवासी का मतलब आपका कोई अधिकार नहीं है ना जल का ना जंगल का ना जमीन का आप तो जंगल में रहते हो अगर आप जंगल में रहते हो तो अधिकार थोड़ी मिलेगा इसलिए वो आपको वनवासी कहते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि आपके बच्चे शिक्षा ना पाएं आपके बच्चे एंजिनियर ना बनें डॉक्टर ना बनें लोयर ना बनें हवाईचार्ज ना उड़ाएं इसलिए वो आपसे कहते हैं भई आप तो वनवासी हो आप त जरूरत आपको इंजिनियर बनने की क्या जरूरत आपको डॉक्टर बनने की क्या जरूरत आप तो वनवासी हो और हम कहते नहीं आप वनवासी नहीं हो आपको वनवासी कहना आप पर अक्मान है आप आधिवासी हो ये देश आपका था और इस देश में जो जंगल है जमीन है जब मोदी जी यहां आते हैं और आपसे कहते हैं कि आप वनवासी हो, उस शब्द के पीछे सोच है कि आप वनवासी हो, आप जंगल में रहते हो, जल हमारा, जमीन हमारी, जंगल हमारा. आदिवासियों का नहीं, मोदी जी का, RSS का और अरब पत्यों का, जहां भी चाहते हैं, आपकी जमीन चीन लेते हैं, नया शब्द निकला है, विकास, विकास का मतलब जहां भी आदिवासियों की जमीन हैं उठा के ले जाओ, यह इनका विकास. और हम चाहते हैं, कि अगर आपकी जमीन जाए, तो आप से पूछ कर जाए, और अगर आपने अपनी जमीन दी, तो आपको उस जमीन का सही दाम मिले, और अगर वहां इंडेस्ट्री बनी, फैक्ट्री लगी, तो उस फैक्ट्री में आपके बच्चों को रूजगार मिले. इसलिए हम चाहते हैं, कि आदिवासियों को शिक्षा मिले, उनके बच्चे, आपके बच्चे, एंजिनियर बने, डॉक्टर बने, लॉयर बने, फैक्ट्री को चलाना सीखें, यह लड़ाई चल रही है. आप देखिए, इस देश में तक्रीबन आठ परसेंट आदिवासी हैं, 15 परसेंट दलित हैं, और तक्रीबन 50 परसेंट OBC हैं, और उसमें आप 15 परसेंट माइनॉरिटी जोड़ दीजिए. हम इस अगनीवीर को खतम कर देंगे. तो आप से मैं यह कहना चाहता था, आप दूर दूर से आए, इतने प्यार से आपने हमारी बात सुनी, समविधान की रक्षा करनी है, एक साथ मिलकर समविधान की रक्षा करनी है, और जो समविधान को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको रोकना है. दिल से आपका धन्यवाद जोहार जेहन